हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि कैसे आप अपने Samsung Galaxy F13 Android mobile phone में आप अपने मोबाइल फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम को आप सॉल्व कैसे कर सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में जानकारी देने वाला हूं, तो चलिए यहाँ पे वीडियो को हम स्टार्ट कर लेते हैं। देखिए दोस्तों, कभी भी अगर आपके मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट अगर स्लो काम करता है तो सबसे पहले ना आपको अपने मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन की नेटवर्क सेटिंग को रीसेट करने के लिए आपको जो है मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करिए, इसके अंदर आपको सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन आपको टैप करना है। अब यहाँ पर आपको सबसे ऊपर की साइड ये सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है, तो आपको नीचे की साइड रीसेट का ऑप्शन शो होगा, रीसेट पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड आपका फोन जो है ना डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको नीचे की साइड ये रीसेट नेटवर्क सेटिंग पे टैप करना है। इसके अगले पेज में आपको रीसेट सेटिंग पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको रीसेट पे फिर से टैप करना है, तो आपको नीचे लिखा हुआ आ जाएगा नेटवर्क सेटिंग रीसेट। इस तरीके से आप जो है मोबाइल फोन की नेटवर्क सेटिंग को अगर रीसेट कर देंगे तो आपके फ़ोन की जो स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करना है, ठीक है। देखिए मोबाइल फ़ोन की एपीएन सेटिंग को आपको रीसेट करने के लिए ना आपको जो है ना मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन करना है, ठीक है। सेटिंग पेज ओपन करिए, इसके अंदर आपको सबसे ऊपर की साइड ये कनेक्शन का ऑप्शन मिलता है, कनेक्शन पे आपको टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलता है मोबाइल नेटवर्क का, मोबाइल नेटवर्क पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको ये ऑप्शन मिलता है एक्सेस पॉइंट नेम का, इसे आपको टैप करना है, ठीक है। अब इसके अगले पेज में आपको जो है ना सबसे ऊपर की साइड ये थ्री डॉट का ऑप्शन मिलता है, इसे आपको थ्री डॉट पे टैप करना है। एक छोटा सा पेज ओपन होगा, इसमें आपको रीसेट टू डिफॉल्ट का ये ऑप्शन आपको टैप करना है। तो आपका जो है ना नीचे की साइड रीसेट एपीएन सेटिंग का ये पेज आएगा, इसमें आपको नीचे रीसेट पे आपको टैप करना है। तो आपको जो है ना नीचे की साइड ये लिखा हुआ मिलेगा APN setting reset to default. इस तरीके से आपको मोबाइल फोन की एपीएन सेटिंग को रीसेट कर देना है, जिससे आपके फोन की जो स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम है सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब आपको अगला प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन का ना सॉफ्टवेयर एक बार चेक करना है कि वो अपडेटेड है या नहीं है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है हमारे फ़ोन के सॉफ्टवेयर का अपडेट आता है, हम उसे अपडेट नहीं करते हैं, या फिर अपडेट आता है तो हमें पता नहीं लगता है। तो मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होता है वो अपडेटेड ना होने के कारण भी हमारे मोबाइल फ़ोन के एंड्रॉइड सिस्टम में कुछ कमियां आने लगती हैं। तो आपके फ़ोन का सॉफ्टवेयर अपडेट है या नहीं आपको चेक कैसे करना है, देखिए इसके लिए आपको सबसे पहले ना मोबाइल फ़ोन का इंटरनेट आपको चालू रखना है, ठीक है। इसके बाद आपको मोबाइल फ़ोन का सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज के अंदर आपको सबसे नीचे की साइड है सॉफ्टवेयर अपडेट पे टैप करना है। इसके <coughs> अगले पेज पर आपको डाउनलोड इंस्टॉल पे टैप करना है। अब इसके अगले पेज में आपको कोई भी अगर अपडेट का बटन दिखाई देता है तो उसे आपको टैप कर देना है। इससे आपके मोबाइल फ़ोन का जो सॉफ्टवेयर होगा वो अपडेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की जो स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम है वो आपकी सॉल्व हो जाएगी, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको अगला प्रोसेस करना क्या है कि आपको जो है ना अपने मोबाइल फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट करना है, ठीक है। मोबाइल फ़ोन को रीस्टार्ट करने के लिए मोबाइल फ़ोन के साइड वाला पावर बटन आपको उंगली से दबा के रखना है। आपकी स्क्रीन के सामने एक पेज आएगा, इसमें आपको रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है, रीस्टार्ट पे टैप करना है। इससे क्या होगा, आपका मोबाइल फोन जो है वो ऑटोमेटिक स्विच ऑफ हो जाएगा, फिर इसके थोड़ी देर बाद ऑटोमेटिक स्विच ऑन हो जाएगा। रीस्टार्ट करने से ये होता है हमारे मोबाइल फोन के एंड्रॉइड सिस्टम में अगर कोई कमी आ जाती है तो वो कमी जो है दूर हो जाती है। कमी क्या हो सकती है, देखिए हमारा मोबाइल फोन जो है वो हैंग करता है, मोबाइल फोन का इंटरनेट स्लो काम करता है, ऐसे बहुत सारी एंड्रॉइड सिस्टम की प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व हो जाती है फ़ोन को रिस्टार्ट करने से, ठीक है। अब दोस्तों इसके बाद यहाँ पर आपको सबसे आखिरी प्रोसेस ये करना है कि आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट कर देना है, ठीक है। देखिए आपको अपने फ़ोन को ना रीसेट आपको तभी करना है जब मेरे बताए हुए पिछले प्रोसेस अगर उनमें से कोई भी काम नहीं करते हैं तब आपको अपने फ़ोन को रीसेट करना है, अदरवाइज़ नहीं करना। फ़ोन को रीसेट करने के लिए आपको फ़ोन का ना सेटिंग पेज ओपन कर लेना है। सेटिंग पेज ओपन करिए, इसके अंदर आपको जो है ना सबसे ऊपर ये सर्च आइकन का ऑप्शन टैप करना है। यहाँ पर आपको सबसे ऊपर सर्च बार में रीसेट आपको टाइप करना है। आपको नीचे की साइड ना ये रीसेट का ऑप्शन शो होगा, इसे टैप करना है। आपका फ़ोन डायरेक्टली आपको रीसेट की सेटिंग में लेकर आएगा, रीसेट पे टैप करना है। इसके अगले पेज में सबसे नीचे की साइड है फैक्ट्री डेटा रीसेट पे टैप करना है। इससे आपका फ़ोन रीसेट हो जाएगा और आपके फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी। लेकिन आपको फ़ोन को रीसेट करने से पहले ना दो बातें ध्यान रखनी है। पहली बात ये ध्यान रखनी है, आपके फ़ोन में जितना भी डेटा है सारा डेटा आप किसी दूसरे फ़ोन में ट्रांसफर कर लीजिए या उसका बैकअप ले लीजिए। दूसरी बात ये ध्यान रखनी है कि आपके फ़ोन की जीमेल आईडी और उसका पासवर्ड आपको पहले से नोट करके रखना है। ये दो काम आपको पहले करने हैं, उसके बाद ही आपको अपने मोबाइल फ़ोन को रीसेट करना है। तो इस वीडियो में मैंने आपको जितना ही प्रोसेस आपको बताया सारे प्रोसेस आपको यूज़ करने हैं, तो इससे आपके फ़ोन की स्लो इंटरनेट की प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगी।